नवरात्र दो प्रकार के होते हैं। पहली प्रकट नवरात्रि, दूसरी गुप्त नवरात्रि। प्रकट नवरात्रि भी दो हैं, एक चैत्र मास की नवरात्रि और एक शारदीय नवरात्रि। मगर दोनों में ही शारदीय नवरात्रि और chaitra navratri में प्रथम शैलपुत्री की पूजा होती है, उसके बाद ब्रह्मचारिणी की, उसके बाद चंद्रघंटा की, फिर उसके बाद कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धात्री की। आसान रूप में अगर हम करना चाहते हैं तो जैसे शैलपुत्री हैं, उनका प्रिय भोग जो है वो घी है और प्रिय फल उनको अनार है। मतलब अगर हम घी का भोग लगाएं और अनार का फल चढ़ाएं तो शैलपुत्री जल्दी ही प्रसन्न होती हैं। इसी प्रकार ब्रह्मचारिणी के लिए चीनी का भोग है और सेव का फल है। चंद्रघंटा के लिए दूध का भोग है और केले का फल है। कुष्मांडा के लिए मलपुआ का भोग है और नाशपाती का फल है। स्कंद माता के लिए केले का भोग है और अंगूर का फल है। कात्यायनी के लिए शहद का भोग है और अमरूद का फल है। इसी प्रकार कालरात्रि के लिए गुड़ का भोग है और चीकू फल है। अष्टम महागौरी के लिए नारियल का भोग है और शरीफे का फल है। सिद्धदात्री के लिए तिल का भोग है और संतरा का फल है। इसके अलावा अगर हम हमारे पास कुछ उपलब्ध नहीं है और हम सिर्फ गुड़ चढ़ाते हैं, गुड़ और चने, इसमें भी देवी बहुत प्रसन्न होती है।
नौ दिन चढ़ा सकते हैं।
हाँ, नौ दिन गुड़ और जो है चना आप नौ दिन चढ़ा सकते हैं।